याद तो कर रहे हैं, पढ़ भी रहे हैं मैंनत से, लेकिन हम बहुत दे तक उसको recite नहीं कर पाते, recall नहीं कर पाते, reproduce नहीं कर पाते, दुबारा हम उसको exam में नहीं कर पा रहे हैं, performance में बहुत negative जो है वो प्रभावार है, तो चलिए दोस्तों आज आज आपकी इस समस्या का स जरूरा रूप होता है, जो हमारा imagination का part होता है, वो बहुत powerful होता है, right, बहुत powerful, क्योंकि हमारा दिमाग जो है, वो cable और cable pictures के form में चीजों को समझता है, example देखना चाहेंगे, मैंने कहा seven, right, क्या है आपके दिमाग में, seven, साथ आ गया, जो आपने देखा, अगर कोई हिंदी विश्विद्याले में पढ़कर आया है, संस्क्रत में, तो उसको साथ दूसरी तरह से दिखाई पड़ेगा, अगर वो Roman में आया है, तो उसको साथ दूसरी तरह से दिखाई पड़ेगा, इसका मतलब है कि हम सिर्फ pictures की form में इन चीजों को समझते हैं, यानि हमारा imagination जितना वैग्यानिक का तमगा में लाओ, सबसे बड़े बहुतिक वैग्यानिक, और इनके दिमाग की सबसे खास बात यह थी कि यह जटल से जटल, जो इनकी अफधारनाएं हैं, जो इन्होंने theories निकाली, वो इन्होंने अपनी imagination में निकाली, मानव इतिहास, मानव का पूरा जो है यही Albert Einstein, इन्होंने एक बहुत फेमस लाइन कही है, कि कलपना ज्यान चे अधिक शक्तिशाली है, इसका मतलब है, imagination is very powerful than knowledge, तो दोस्तों, imagination का होना, हमारी smart studies का एक बहुत important शर्त है, करनेंगे कैसे हम लोग imagination, हम कैसे practices को enhance करके लेकर जाते हैं, क्योंकि मैं कई students से मिल चुका ह जिनकी imagination जो power होती है, तो black and white होती है, या ग्रे होती है, या वो चीजों को as it is, जो है, analyze करके उसको imagine नहीं कर पाते हैं, इसका प्रभाव उनकी पढ़ाई पर भी पढ़ता है, वो चीजों को पढ़ते हैं, news paper को देखते हैं, पर उसको वो recall नहीं कर पाते हैं, यानि recalling के ल जो है, हम exercise लेते हैं, करना क्या है, आपको एक pen लीजिए, ठीक है, ball pen, fountain pen, जो भी आपके पास pen है, उसको लीजिए और बहुत ध्यान से उसको analyze करके देखिए, उपर, नीचे उसको घुमागर, वीर देखिए, उसका color क्या है, उसके उपर picture कैसी बनी हुई है, उसके उपर printing इसको देखिए, analyze करिए, इसको घुमाईए, और इसको देखने के बाद, लगबग 90 सेकेंड तक इसको आप गौर से देखेंगे, analyze करेंगे, अब आपको क्या करना है, आँखें बन करनी है, और अपने मन की आँख से, इस pen को बहुत ध्यान से देखना है, इसका color क्या है, इ ये किस प्रकार का, इसमें कौन सा इससा rubber का बना है, कौन सा plastic का है, इसके tip कैसी है, ये कैसा दिखता है, इसके उपर printing क्या है, इसके words कौन से use किये गए है, ये सब कुछ जो है, वो आप बहुत बारीकी से, ऐसा scan करते हुए, 3D के रूप में इसको देखेंगे, जैसे आपक इसको maximum से maximum imagine कर ले जाते हैं, तो इसका मतलब है, आपका जो brain है, वो images को recept कर रहा है, उसको absorb कर रहा है, और अगर नहीं कर पा रहे हैं, तो इसका मतलब है कि आपकी analytical power, आपकी किसी भी चीज़ पर focus करने की छमता जो है, वो काफी कम है, अब आपको करना क्या है, इस imagination करने के आपको महसूस करना है कि आपने इसको अपने हाथों से पकड़ा हुआ है, यानि अब आपको अपनी मन की आँखों में जाकर इसको अपने हाथों से पकड़ते हुए देखना है, और अपने हाथों के उपर इस pressure को महसूस करना है, यानि अब आप क्या कर रहा है, अपनी ग् देख रहे हो इंक हो गया उसकी गंद कैसी हा रही है इंक पिर स्मेल को मैसूश करोगे । NEW इसा है और ऐसा करो और यह पैस Vielleicht है उसको बाड़ाते चले जारहे है और ऐसा apr आप अपनी जो brain की चमता यानि चीजों को गरहन करने की चमता है capacity है उसको बढ़ाना शुरू कर दोगे तो यह आपका basic जो है वो practice रही यह basic practice को करके आप जो है वो काफी अच्छा कर सकते हो इसको और enhance करेंगे इसके बाद आप कुछ जैसे की 3D pictures को आप involve करोगे जैसे आपने कई बार कुटे और बिल्ली को देखा होगा कुटे और बिल्ली को कई बार हम लोगों ने देखा लेकिन अब आप अपने मन की आँकों मुसे दोड़ते हुए देखोगे ये सारी चीज़ें आप जो है वो ध्यान से देखोगे और यहां मैंने देखा है कि जन स्टुटेंट्स को मैंने ये प्रैक्टिस कराई है उसमें से 70-80% ऐसे थे स्टुटेंट जिन्होंने इतनी बार इस जानवर को देखा है लेकिन वो उसको एनलाइज नहीं कर पा रहे थे ये बता रहा है कि जो हमारा memory system है वो काफी weak है जो हमारी information reception की जो तरीका है जो methods है वो काफी weak तो ऐसा करके आप एनलाइज करोगे अब इसको आप क्या करोगे 3D rotate करोगे अभी कुटा इस direction में दोड़ रहा है इसको आप रोटेट करोगे आपके सामने दूसरी direction में जा रहा है आप उसको अपनी मन की आँखों में रोटेट होते हुए देखोगे और कोशिश करोगे कि color pictures में उसको हम देख सके जितना बारीकिस उसको देखोगे आप देखोगे आप धीरे दीरे समें involved होते चले जा रहे हो आपका ध्यान जो है उसके अंदर आता जा रहा है आप struggle कर रहे हो उसके साथ खली कहानियां सुना होगा आपने कि विवेका नंद एक बार जिस किताब को पलट लेते थे वो उन्हें हुबभु याद हो जाती थी या महान वैग्यानिक टेसला के बारे में सुना होगा टेसला को जो मशीनें डिजाइन करनी होती थी उस मशीन की बारीक से बारीक तेज की भी डिजाइन फेले वह उनके दिमांग में हो जाती थी पहले वह उपने दिमांग में design करते थे उसके बाद हो जो हो ही मशीन हो बनकर तेयार होती थी तो इसका मतलब है कि अगर हम अपनी मेमोऔरी को अगर अपनी disparu कि कुछ भी आपने चापिक सुलों किया कई हुआ होता है वो रेस लगा रहा होता है अरे हमें 10 पेज 20 पेज 30 पेज पढ़ने जाना यह सबसे गलत मैठड है पढ़ने का आपने माली जे पूरा पेज पढ़ा या पूरा टॉपिक पढ़ा अब आपको क्या करना है आंक बंग और उस पर्टिकुलर पेज को अपने मन की आँखो से स्कैन करते जाना है स्कैनर स्कैन करता है वैसे उसको स्कैन करना देखना है कि उसमें कितने पॉइंट्स जो आपने अंडरलाइन किये हैं जो आपने पॉइंट्स बनाए हैं वो कितने जादा याद रहे अगर आपको 70% से जादा पेपर याद हो रहा है तो इसका मतलब है कि आपका imagination जो है वो up to the mark है लेकिन अगर आपने शुरुआत की चार लाइने तो याद आ रही है लेकिन धीरे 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 जैसे आप नीचे की तरफ जा रहे हो blur होता जा रहा है, धुमिल होता जा रहा है, गायव होता जा रहा है इसका मतलब है कि आप पढ़तो रहे थे, पढ़ते हुए दिखाई पढ़ रहे थे लेकिन आप जो है अपने दिमांग में उन information को receive नहीं कर पा रहे थे मैंने कई ऐसे student भी देखे हैं, उनसे मुलाकात की है जो बड़े खुश रहते हैं, imaginative होते हैं और वो books को एक दो बार पलटते हैं और उसमें maximum information को याद हो जाती है जैसे आप माली history पढ़ रहे हैं, गांधी का अंदोलन पढ़ रहे हैं तो वो क्या होता अपने आपको involve कर देते हैं अगर exam में वो blur हो रहा है तो इसका मतलब है कि आपको वो result नहीं देगा तो आपकी सारी मेहनत जो है वो अंत में जाकर खराब हो जाएगी हम generally क्या होता है, classes में, coaching में जाते हैं तो teacher जो है student को पढ़ा देता है कि हाँ यह पढ़ाना है, वो पढ़ाना है, वो lecture देता है लेकिन आपका दिमाग उसको recept कर रहा है, उसको जो है ग्रहन कर रहा है कि नहीं कर रहा है, यह बहुत महत्पूर है और यहां हम ओजांकाई, इस academy में हम इस बात की कोशिश करते हैं कि आपके subject के पूरे होने के साथ साथ, आपका दिमाग जो है, वो condition होता कि आप कम समय में जादा जादा information को गरहन कर सके, उसमें यह एक बहुत महत्पूर टेकनिक है और अगर आप यह practices करते हैं, तो मैं उमीद करता हूँ कि डेर से दो महीने के बाद आप बहुत easily चीजों को तेजी से गहन करना शुरू कर देंगे, आप तेजी से news paper से गुजरेंगे, आप information से गुजरेंगे, books पढ़ेंगे और उसका maximum से maximum हिस्सा आपके दिमाग के अंदर होगा, और मैं चाहता भी हूँ कि मेरा strength जो है वो अपने सपनों को पास सके, सफल हो सके और जो असफलता बार-बार उसका दर्वाजा खटटा रही है, उसको कोशिश रोक रही है अंदर जाने से, वो यह दर्वाजा जो है उसके लिए खल जाए, लेकिन उसके तरीके जो होगे वो अलग होगे, हम कहते तो हैं कि स्मार्ट स्कड़ी करनी चाहिए, हम कहते हैं कि आपका वेक्तित निर्मार्ण होना चीए लेकिन कह देने भर से नहीं होता यह skills हैं और यहां हमें करके सीखना पड़ता है और अगर आपको कोई दिक्कत आ रही है तो मैं उस दिक्कत को हटाने की जिम्मदारी लेता हूँ ठीक है और जो methods है मेरे वो definitely आपको सफलता के दरवाजे तक लेकर जाएंगे जाएंगे बशरते आप इन practices को पुरी स्टरदा के साथ इमानदारी के साथ, regularity के साथ अगर ये करने की कोशिश करते हो इसे तरह आप और भी उटपटांग जो है imagination कर सकते हो जैसे आप गांधी को अपने सामने देखो कि गांधी अगर आपके सामने है तो आप उनसे कैसे वारतालाब करोगे या Hitler को देखो या Second World War को देखो कि आप उस World War में सामिलो और आप उसका एक हिस्सा हो और कैसी वहाँ situation चल देगी कैसे गोले बारूद हैं कैसा जो है वहाँ पर situation हो रही है और आखे बंद करके आप अपनी जो है वो targeted imagination करो पर एक बार ध्यान रखना यहाँ एक जो है वो एक सावधानी रखनी है imagination programmed होती है आप जो चाहते हो और यही पर एक होता है आखे बंद करके आराम से जो है वो दिवा सपनों में खो जाना I'm feeling like IS officer आप मज़े से भाईया गाडी में घूम रहे यह एक दूसरी चीज होती है सपने देखना imagination target होता है moving होता है 3D होता है ठीक है आप उसमें जटिलता लेकर आते हो आप बड़े ध्यान से उसको analyze करते हो ठीक है कि गांधी के कपड़े कैसे है उस समय का पीछे का scene कैसा है आप अपने दिमाग को order देते हो और आपका दिमाग उसको pictures में convert करता है ताकि आप अपने जो muscles हैं brain की उनको challenge करना शुरू करते हो आप वहाँ पर खड़े होकर महसूस करते हो कि ग्यानिंदरी हैं हमारी कैसे काम कर रही है और दिवा सपनों में तो बस आप बहे चले जाते हो तो आप avoid करना कि आप दिवा सपनों के साथ ना जाओ आप एक planned imaginary झाल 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 मुझा झाल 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 झाल